Hello and welcome Cyberworms, this is Anil Yadav and you are watching Cyber Guard powered by Neatroots. और आज के इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि कैसे आप Termux को अपने पीसी के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं Termux के सारे सेटअप्स दिखाने वाला हूं और फिर उसके बाद हम Termux के अंदर कैसे हैकिंग करते हैं उसके बारे में वन शॉट वीडियो भी लाने वाले हैं, जिसके लिए आपको ये वीडियो देखना जरूरी है। अगर आप पीसी यूजर हैं और आपको Termux में हैकिंग सीखना है बट आपके पास उतना एफिशिएंसी वाला डिवाइस नहीं है तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आप अपने लैपटॉप के अंदर भी Termux को इंस्टॉल करके वहाँ पर सारे चीज़ों को प्रैक्टिस कर सकते हैं। So without making any delay, let's continue. So guys, इसके लिए सबसे पहले आ जाना है आपको अपने ब्राउजर के ऊपर और फिर यहाँ पर आपको सर्च करना है Termux फॉर विंडोज 11, एंटर कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सॉफ्टोनिक की जो वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी, तो यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है और फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्री डाउनलोड, यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक करना है और उसके बाद इसको डाउनलोड कर लेना है। ये एड्स को हमें रिमूव करना है और फिर यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। सो गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो फाइल है वो डाउनलोड हो चुका है। तो अभी हम इसको एक्सट्रैक्ट करते हैं और उसके बाद क्या करना है कि आपको न्यू टैब ओपन करना है और फिर यहाँ पर टाइप करना है blue stack. Blue stack type करने के बाद आपको सिंपली डाउनलोड ब्लू स्टैक पर क्लिक कर देना है और फिर यहाँ पर आने के बाद आपको सिंपली डाउनलोड ब्लू स्टैक 10 पर क्लिक कर देना है। उसके बाद ये डाउनलोड हो जाएगा और सिंपली हमें इसको ओपन करना है और यहाँ पर ये ओपन होने के बाद सिंपली आपको इंस्टॉल नाउ पर क्लिक कर देना है, एग्री करना है और फिर इसके जितने भी रिक्वायरमेंट्स हैं वो सब यहाँ पर डाउनलोड हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमारा जो ब्लू स्टैक है वो इंस्टॉल हो चुका है और अभी इसके जितने रिक्वायरमेंट्स हैं वो सब एंटीवायरस स्कैन हो रहे हैं। सो गाइस, यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो ब्लू स्टैक है वो इंस्टॉल होके ओपन हो चुका है। तो अभी हम चले जाते हैं अपने डाउनलोड फोल्डर के अंदर और फिर जो हमारा एपीके है उसको हम ओपन करते हैं। तो गाइस, स्टार्टिंग में जैसे कि हमने जो डाउनलोड किया था Termux पीसी के लिए वो यहाँ पर रन नहीं हो रहा है। तो अभी हम क्या करेंगे, जो एंड्रॉयड में Termux रन होता है उसी को हम यहाँ पर इंस्टॉल करने वाले हैं। तो जिसके लिए हम यहाँ पर टाइप करेंगे Termux एफड्रॉइड और फिर एंटर कर देंगे और फिर यहाँ पर एफड्रॉइड के पेज में हम चले जाएंगे और यहाँ से स्क्रोल डाउन करेंगे और फिर जो हमारा ये डाउनलोड एपीके लिंक है इस पर क्लिक कर देंगे, जिसके बाद ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो इसको मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है। तो अभी हम चलते हैं अपने ब्लू स्टैक एमुलेटर के अंदर, जहां पर हम इसको रन करके देखने वाले हैं। तो मैं ब्लू स्टैक को ओपन करता हूं और फिर यहां पर जब आप ओपन करेंगे इसको तो यहां पर आपको होम पेज में दिखाएगा। तो यहाँ से आपको क्या करना है, माई गेम्स में आना है और फिर इंस्टॉल लोकल ऐप पर क्लिक करना है और फिर ब्राउज करना है लोकल फाइल को और यहाँ से आपने जो इंस्टॉल कर रखा है एपीके को उसको क्लिक करना है और फिर ओपन कर देना है। उसके बाद क्या करेगा कि ये उस एपीके को इंस्टॉल कर देगा।
तो यहाँ पर हमारा जो APK है वो इंस्टॉल हो चुका है और अब ये रन करने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो Termux है वो ओपन हो चुका है। तो अभी हम कुछ बेसिक कमांड्स यहाँ पर डाल करके चेक कर लेते हैं, जैसे कि apt update and n apt upgrade। Upgrade को छोड़ देते हैं, थोड़ा टाइम लगता है इसमें, सिर्फ अपडेट लगाते हैं और फिर इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रन कर रहा है। तो अभी हम एक और कमांड डाल देते हैं जैसे कि लिस्ट शो होता है। तो यहाँ पर हमारे पास अभी कोई भी पैकेजेस नहीं है, इसीलिए कुछ शो नहीं हो रहा है। तो अभी हम यहाँ पर कोई पैकेज इंस्टॉल करते हैं, just like P K G install C matrix और फिर इंटर कर देते हैं। तो यहाँ पर अब हम सी मैट्रिक्स को इंस्टॉल कर रहे हैं और अब हम इसको यहाँ पर रन करके भी चेक करने वाले हैं। तो जिसके लिए हम यहाँ पर सिंपली टाइप करेंगे सी मैट्रिक्स और फिर इंटर कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो सी मैट्रिक्स है वो भी रन करने लगा है। तो अभी मैं इसको कंट्रोल सी प्रेस करके एंड कर देता हूँ। ऑलराइट, तो अभी हम यहाँ पर कुछ और कमांड्स भी देख लेते हैं, जैसे कि कोई डायरेक्टरी हमें क्रिएट करना है तो यहाँ पर हम टच कमांड यूज करते हैं, टच Cyber Guard इंटर करते हैं और फिर एल एस कमांड डालते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो Cyber Guard है वो क्रिएट हो चुका है। और इसी तरह से एक और कमांड है जो कि फाइल्स को क्रिएट करने में मदद करता है, जो कि है एम के डी I R और फिर Cyber Guard two point O enter करते हैं, फिर एल एस कमांड लगाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो Cyber Guard टू पॉइंट ओ है वो भी क्रिएट हो चुका है। तो अभी हम इसको क्लियर कर देते हैं और फिर एल एस करते हैं और फिर इसको अब हम रिमूव करते हैं, जिसके लिए हम कमांड यूज करेंगे F R F cyber guard and cyber guard two point O और फिर हम इसको एंटर कर देंगे, फिर एल एस कमांड लगाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो दोनों फाइल्स थे वो डिलीट हो चुके हैं। तो अभी मैं इसको क्लियर कर देता हूँ। और अब यहाँ पर अगर आपको इसको सिंपली एग्जिट करना है तो यहाँ पर आप सिंपली एग्जिट कमांड डाल करके इसको एग्जिट कर सकते हैं। इसको मैं यहाँ पर सिंपली एग्जिट टाइप करता हूँ और फिर इंटर कर देता हूँ। फिर इंटर करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो Termux है वो हट चुका है। सो गाइस, ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने देखा कि कैसे आप Termux को अपने पीसी के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। और अब मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you and happy learning.